हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सैनिकों की disability pension पर। जी हाँ, जो जजमेंट्स माननीय Aft ने क्लियर कर दिए हैं, जिनका फैसला जो है सैनिकों के पक्ष में आया है, उन सभी फैसलों पर रक्षा मंत्रालय कहें कुंडली मार के बैठा हुआ है। उन फाइल्स को क्लियर नहीं किया जा रहा है और जो सैनिक हैं वो बहुत परेशान हैं। देखिए, यहाँ पर जो केंद्र सरकार है, जो रक्षा मंत्रालय है, वो उन फैसलों को लेकर अपर कोर्ट्स में चला जाता है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, और देखिए वो कोशिश करते हैं कि देखिए इन फैसलों पर रोक लगाई जाए। अब से पहले भी कई बार ऐसा हुआ है। 2014 की अगर मैं बात करूं तो 1000 से ज़्यादा याचिकाएं जो हैं सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दी थी और देखिए रक्षा मंत्रालय पर जुर्माना भी लगाया था और उनसे कहा था आप अपने सैनिकों के खिलाफ ऐसे नहीं कर सकते हैं। तो देखिए आज disability pension पर चुनौती देने पर मुश्किल में रक्षा मंत्रालय, और एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। जैसा आप यहां पर देख सकते हैं, विकलांग सैनिकों के विकलांगता लाभों के खिलाफ रक्षा मंत्रालय द्वारा बार-बार जो याचिकाएं हैं और अपील दायर की जाती है, उसके फलस्वरूप पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने एक ऐसे मामले में कड़ी टिप्पणी की, जहां उन्होंने रक्षा अधिकारियों से पूछा कि ऐसा क्यों किया जा रहा है, आपके खिलाफ कंटेम्प्ट जो प्रोसीडिंग्स है वो क्यों ना शुरू की जाए, अवमान्य कार्रवाई शुरू क्यों ना की जाए और 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जाए। ये आदेश कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश रितु बहारी और न्यायमूर्ति अमन चौधरी की पीठ ने 10 जनवरी को पारित किए। पीठ ने निर्देश किया कि देखिए 16 जनवरी को जो सुनवाई की अगली तारीख है वहां पर रक्षा मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी का उपस्थित होना जरूरी है। अतीत में भी अगर हम बात करें, पास्ट में सुप्रीम कोर्ट ने भी पेंशन मामलों में अपील दायर करने के लिए रक्षा मंत्रालय पर सख्ती की थी और भारी जुर्माना भी लगाया था। शीर्ष अदालत ने मार्च 2022 में अपनी नाराजगी जो है जाहिर की थी। दिसंबर 2014 में विकलांगता पेंशन के खिलाफ रक्षा मंत्रालय द्वारा दायर लगभग हजार अपीलों को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया गया था, जिसने सरकार को सभी विकलांग कर्मियों के साथ एक जैसा व्यवहार करने का निर्देश दिया था, चाहे वो सर्विस में हो, चाहे उनके बाहर निकलने का तरीका कुछ भी हो, या वो सेवानिवृत्ति ले चुके हों। 2014 से लेके 2023 तक सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा कई ऐसे निर्णय दिए हैं जिसमें सरकार को विकलांगता नियमों की व्याख्या में उदार होने का निर्देश दिया है और साथ ही सैन्य सेवा में अंतर्निहित तनाव और तनाव को भी रेखांकित किया गया है कि जो देखिए टेंशन है, अगर पीस लोकेशन है तो उसका भी देखिए अपना तनाव है, आप उसको कह सकते हैं साइडलाइन नहीं कर सकते हैं, जिसमें विभिन्न जो आपकी मेडिकल कंडीशंस हैं वो बिगड़ जाती हैं। मामले की जानकारी रखने वाले अधिकारियों का कहना है कि पिछले रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर और निर्मला सीतारमन ने इस मुद्दे को बंद कर दिया था और विकलांग सैनिकों के खिलाफ ऐसे सभी मुकदमे वापस लेने का निर्देश दिया था। देखिए, जब कोर्ट की टिप्पणी हुई तो देखिए रक्षा मंत्रालय की तरफ से कहा गया कि देखिए अब हम ऐसा नहीं करेंगे, लेकिन फिर दोबारा से वही चीज़ें सामने आ रही हैं। यह रक्षा और कानून मंत्रालय की उच्च स्तरीय समितियों के निर्देशों पर आधारित था, जिन्होंने रक्षा मंत्रालय से ऐसी सभी अपीलें वापस करने के लिए कहा था। देखिए, अगर हम बात करें, एक उच्च स्तरीय समिति बनाई गई थी जिसमें रक्षा मंत्रालय भी और कानून मंत्रालय के भी जो मेंबर्स थे वो शामिल थे, और उन्होंने बताया था कि देखिए जो भी हमारे डिसेबल्ड सोल्जर्स हैं उनके खिलाफ हमें लिटिगेशंस नहीं करने चाहिए, अपील नहीं दायर करनी चाहिए। और यह भी नोट किया गया कि ऐसी अपीलें राष्ट्रीय मुकदमेबाजी नीति, जो हमारा नेशनल लिटिगेशन पॉलिसी है, और ऐसे मुकदमेबाजी को कम करने के लिए प्रधानमंत्री ने भी देखिए अपनी बात रखी थी, निर्देश हैं तो उसके खिलाफ है। हालांकि रक्षा मंत्रालय के वित्तीय विभाग की ऑडिट आपत्तियों के आधार पर पूर्व सैनिक कल्याण विभाग डीईएसडब्ल्यू ने फिर से उन्हीं विषयों पर सशस्त्र बल न्यायाधिकरण के फैसलों को चुनौती देने के आदेश जारी किए हैं, जिन्हें पहले फरवरी 2019 में वापस ले लिया गया था और लागू किया गया था। देखिए, ऑडिट रिपोर्ट के आधार पर जो वित्त मंत्रालय की तरफ से आई, अब डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट ने जो फरवरी 2019 में जजमेंट जो है कह सकते हैं लिटिगेशंस वापस ले ली थी, उनको वापस कह सकते हैं कि चुनौती देने का काम किया है। विशेषज्ञों का कहना है कि करीब 1000 अपीलें फिर से पाइपलाइन में हैं, जो न केवल शर्मनाक होंगी और विकलांग सैनिकों के लिए निराशा लेकर आएंगी, बल्कि इसके परिणाम स्वरूप सरकारी खजाने पर भी भारी बोझ पड़ेगा। देखिए, अगर हम बात करें जो पेंशन पर बोझ पड़ रहा है उससे ज़्यादा बोझ पड़ रहा है, आप कोर्ट का समय बर्बाद कर रहे हैं, ना ही केवल समय बर्बाद कर रहे हैं बल्कि जो उसमें खर्चा आ रहा है वो बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। इसके अलावा अदालतों पर फिर से निपटाए गए मामलों का बोझ पड़ेगा और यह निर्धारित कानून के खिलाफ होगा। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा और इस विषय पर पिछले रक्षा मंत्रियों द्वारा जो जारी निर्देश थे उसमें यह कहा भी गया था। देखिए, इन सारी चीज़ों को देखते हुए अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी स्थिति यह आती है कि जो फैसले किए जा चुके हैं, जो जजमेंट्स माननीय Aft ने जो जजमेंट दिए हैं, जो Aft के जजमेंट्स होते हैं वो देखिए अपर जो भी हमारे कहें अदालत हैं, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, उनके जजमेंट्स के आधार पर दिए होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप जो है सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं उनका कहीं ना कहीं अपमान कर रहे हैं, अवमानना कर रहे हैं। तो अगर देखिए 16 तारीख को, आज 14 तारीख हो चुकी है, कल का दिन बीच में है, 16 तारीख को जो इसमें प्रोसीडिंग्स होगी वो भी मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। तब तक के लिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।